Hello everyone, welcome back to my YouTube channel doctor KAPIL DHAWAN। दोस्तों आज मैं आपसे डिस्कशन करूंगा कि Facilities of Assistant Professor क्या क्या आपको मिलती हैं ड्यूरिंग द जॉब, ठीक है। Assistant Professor, उसके बाद एसोसिएट प्रोफेसर, उसके बाद प्रोफेसर, उसके बाद प्रिंसिपल। तो आपको किस किस तरह की आपको फैसिलिटीज़ मिलेंगी, आपको मैं आपको देखो यहाँ पर हर पॉइंट को मैं कवर करूँगा, जिसमें आपको मैं Job Profile के बारे में, ठीक है, आपकी सैलरी के बारे में, आपके एक्स्ट्रा लीव के बारे में, ठीक है, आपके जो हायर एजुकेशन के लिए आपको कौन कौन सी फैसिलिटीज़ और मिल सकती है, ठीक है, आपके जो गवर्नमेंट क्वार्टर्स हैं उसके बारे में आप पर डिस्कशन करूंगा। और उसके अलावा मेनली जो आपके पावर्स वगैरह कुछ मिलती हैं आपको, ठीक है, मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, और मिलेंगी तो कौन सी मिलेंगी, कब मिलेंगी, तो उस पर मैं एक बार यहाँ पर डिस्कशन करता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर ओवरऑल जो फैसिलिटीज़ में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, देखो कि जो Assistant Professor जॉब है ना, ये एक इंडिया की सबसे अच्छी जॉब मानी जाती है। तो क्यों मानी जाती है, इसमें कुछ बातें हैं ऐसी। अब मैं आपको जैसे बताऊंगा तो आपको लगेगा कि हाँ यार इससे अच्छी कोई जॉब तो हो ही नहीं सकती, ठीक है, अब तो मेरे को इसके लिए बनना है। आपका जो मोटिवेशन लेवल है वो धीरे धीरे और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, आप इसके लिए बहुत मोटिवेट हो जाओगे। और पक्का आपके दिमाग में अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़ना चाहते हो, आपको टीचिंग अच्छा लगता है, ठीक है, आपको एजुकेशन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो आप सीधी सी बात है आप यहाँ पर Assistant Professor के लिए प्रॉपरली मूव करोगे, ठीक है। हाँ, तो देखो मैं बात करता हूँ पहले सबसे पहले Job Profile के बारे में। इसकी जो Job Profile है उसमें आ, इसमें जो लेक्चर्स की बात करें तो लेक्चर्स मैं आपको बताऊं, Assistant Professor को एक वीक में केवल और केवल 18 लेक्चर लेने होते हैं, ठीक है। एक एसोसिएट प्रोफेसर को एक वीक में केवल 16 लेक्चर लेने होते हैं, और एक प्रोफेसर को 12 लेक्चर लेने होते हैं, और एक प्रिंसिपल को 5 लेक्चर। वो ठीक भी है क्योंकि प्रिंसिपल पर काफ़ी गवर्नमेंट कॉलेजेस का या यूनिवर्सिटी का काफ़ी वर्कलोड होता है, तो उनको 5 लेक्चर ठीक है वो, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी उनके पे जिम्मेदारियाँ होती हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं। तो आप जब उसको चीज़ों को फील करोगे, आप जब इस फील्ड में आओगे, ठीक है, एक्चुअली आप इन चीज़ों को देख पाओगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ वो चीज़ें सही है। तो इतना ज़्यादा कोई वर्कलोड तो है नहीं, वीक में केवल 18 लेक्चर लेने होते हैं Assistant Professor को, ठीक है। बात करें इसका सबसे अच्छा पॉइंट, एक तो ये हो गया Work Profile कि इसमें कितने आवर्स का इसमें ड्यूटी होती है, ठीक है। आ, बता दिया मैंने आपको कि टोटल आपके 6 आवर्स जो है आपको यहाँ पर स्टे भी करना पड़ेगा गवर्नमेंट कॉलेज में, इसका टाइम 10 से 4 होता है। इसके अलावा बात करें सैलरी की, सैलरी भी एक अच्छा मोटिवेशन है क्योंकि Assistant Professor एक ऐसी जॉब है जिसमें आपको सबसे हाईएस्ट ग्रेड पे की जॉब मिलती है स्टार्टिंग से। जनरली क्या होता है, आ, मतलब ग्रेड पे तो बढ़ जाती है, लेकिन वो स्टार्टिंग में जब आप ज्वाइन करते हो उस जॉब में आपको उतनी ग्रेड पे नहीं मिलेगी। Assistant Professor में आप स्टार्टिंग से ज्वाइन करते ही आपको 6000 ग्रेड पे पर रखा जाता है। 6000 ग्रेड पे का मतलब 57,700 बेसिक रहता है इसमें, ठीक है। तो एक इसमें हाईएस्ट ग्रेड पे की जॉब है, हाईएस्ट पेइंग जॉब है ये वाली, जिसमें आपको एजुकेशन तो है ही है, इसके साथ साथ आपको यहाँ पर हाईएस्ट सैलरी भी यहाँ पर दी जाती है, ठीक है। और बात करें इसमें, इसमें प्रमोशंस, प्रमोशंस सबसे अच्छे अगर कहीं हैं तो वो इसी फील्ड में है। कैसे? अदर जगह, अदर आप स्टेट में देखते हो तो वहाँ पर जो प्रमोशंस लगते हैं वो 9, 18, 27 वाले लगते हैं कि 9 साल बाद हो गया, 27, 18 साल बाद हो गया, फिर 27 साल बाद हो गया। और सेंटर की बात करें तो सेंटर में 10, 20, 30 वाला कंसेप्ट रहता है, पहला 10 साल बाद, फिर 20 साल बाद, फिर 30 साल बाद। बाकी डिपार्टमेंटल प्रमोशन होते हैं वो अलग है।
यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपके जब आप Assistant Professor लगते हो तो आपकी ग्रेड पे होती है सिक्स थाउजेंड, छः हज़ार। लेकिन जैसे ही आप आपने अगर आपके पास पीएचडी है तो आफ्टर फोर ईयर, चार साल के बाद आप सीनियर स्केल पर आ जाते हो जिसकी ग्रेड पे होती है सात हज़ार, ठीक है। वहाँ पर आपका जो बेसिक है वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, दस हज़ार आपका बेसिक वहाँ पर बढ़ जाएगा, फिफ्टी सेवन से सिक्सटी सेवन हो जाएगा वो। दूसरी बात करूँ मैं यहाँ पर, उसके आफ्टर फाइव ईयर आपका सिलेक्शन स्केल लगता है जिसमें आपकी ग्रेड पे एट थाउजेंड हो जाती है, आठ हज़ार, ठीक है। उसके तीन साल बाद, उसके बाद सारे प्रमोशन तीन तीन साल बाद होते हैं। आप एसोसिएट प्रोफेसर बनते हो जिसमें ग्रेड पे आपकी नौ हज़ार होती है, वहाँ पर आपके पी बी फोर लग जाता है, पे बैंड फोर, तो पे बैंड फोर में तो सीधा आपके जो बेसिक होता है, ठीक है, ग्रेड पे आपकी नौ हज़ार है, बेसिक में जंप आपके एक लाख इकतीस हज़ार पे आता है, मतलब एक लाख इकतीस हज़ार सैलरी तो आपके बेसिक रहेगी। तो सोचो आपकी ग्रॉस कितनी बनेगी, वो दो लाख सवा दो लाख से के ऊपर ही रहेगी, ठीक है। तो एक तो ये अच्छा है। उसके बाद प्रोफेसर बनते हो और ये सारे प्रमोशन है ना उसके बाद तीन तीन साल बाद लगते हैं। ऐसा नहीं कि आपको बहुत लंबा टाइम वेट करना पड़ रहा है, आपके पास एलिजिबिलिटी है, आपके पास रिसर्च पेपर है, आपके पास पीएचडी है, तो आप इन प्रमोशंस को बहुत ईजीली आप ले सकते हो, ठीक है, और एक कम टाइम में, सही है। तो ये है इसमें देखो सबसे अच्छी बात जो है इसमें मैंने आपको बताई, एक तो क्या है इसके Job Profile, बहुत कम इसमें आपको टाइम देना पड़ता है जॉब में, से केवल सिक्स आवर्स, दस से चार का टाइम है, बहुत कम लेक्चर्स लेने होते हैं, केवल आपको तीन लेक्चर लेने होते हैं, अठारह लेक्चर लेने होते हैं एक वीक में, ठीक है। टोटल सिक्स डेज भी है तो इसमें आपके कितने जाएगा, आपके तीन लेक्चर पर डे का आ रहा है इसमें, क्लियर। दूसरी बात यहाँ पर देखें, वो लेक्चर्स कोई वन आवर की नहीं है, वो फोर्टी फाइव मिनट के लेक्चर्स हैं केवल, वो आपको लेने होते हैं। आप चाहो तो इसमें ज़्यादा भी ले सकते हो, ठीक है, अपनी अपने अकॉर्डिंग भी, जैसे हम लेते हैं, हम वहाँ पर और ज़्यादा पढ़ाते हैं, जितना हमें समय मिलता है उसके अकॉर्डिंग हम पढ़ाते हैं। तो Assistant Professor को केवल अट्ठारह लेक्चर लेने होते हैं, ठीक है, मैंने आपको बता दिया ये सिक्स आवर्स का स्टे होता है, सैलरी इसमें सबसे ज़्यादा है, हाईएस्ट ग्रेड पे की जॉब है। उसके अलावा यहाँ पर जो प्रमोशन है, प्रमोशन का मैंने आपको बता दिया। दूसरा मैं आपको बताऊँ, स्टे इसमें केवल सिक्स आवर्स है। जॉब अच्छी इसलिए भी है क्योंकि यहाँ पर आप जब टीचिंग कराते हो, ठीक है, तो आप एक बौद्धिक वर्ग से हमेशा जुड़े हुए रहते हो। बौद्धिक वर्ग मतलब आप जो पढ़ा रहे हो वो यूजी और पीजी कैंडिडेट को पढ़ा रहे हो, चाहे आप Assistant Professor यूनिवर्सिटी में हो या फिर आप गवर्नमेंट कॉलेज में हो, आप केवल और केवल यूजी पीजी कैंडिडेट से ही आप वहाँ पर जुड़े रहोगे, ठीक है। तो एक बौद्धिक वर्ग है, मतलब वो वोट कास्ट कर सकते हैं, वोट कास्ट कर सकते हैं मतलब उनमें दिमाग है अच्छे से, ठीक है, और एक यूथ है तो वो चीज़ों से अपडेट भी रहता है, ठीक है। तो आपको, आप खुद भी अपडेट रहोगे, आप कुछ अपडेट तो खुद रखोगे, बाकी बच्चों से भी अपडेट रहोगे और बच्चों को भी अपडेट करोगे। तो एक इससे अच्छी जॉब आपको कहीं नहीं मिल सकती, ठीक है, जिसमें एक बहुत कम टाइम हो, बहुत आपको केवल टीचिंग कराना है, बहुत रॉयल जॉब है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, किसी तरह की कोई भेजा मारी नहीं है। कुल मिला के मैं एक बात कहूँ तो थोड़ा मैं बात करता हूँ यहाँ पर फैसिलिटीज़, लीव एंड पावर्स पर, ठीक है। देखो लीव पर मैं बात करता हूँ तो जनरली स्टेट जो सर्विसेज हैं स्टेट वाली, उसमें लीव की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको पंद्रह सी एल तो मिलती हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको पंद्रह पी एल भी मिलती हैं यहाँ पर। इसके अलावा।
मेडिकल लीव की बात करूँ तो ट्वेंटी मिलती हैं हाफ के हिसाब से, और अगर पूरी अपन फुल डे की बात करें तो टेन यहाँ पर आपको मेडिकल लीव मिल जाती है। तो ये लीव तो सबको मिलती हैं, क्लियर। इसके अलावा थोड़ा सा एक्स्ट्रा लीव की ओर बात करता हूँ मैं। एक्स्ट्रा लीव में आपको समर वेकेशन, समर वेकेशन का मतलब है कि यहाँ पर आपको समर वेकेशन में टोटल 56 डेज, दो महीने का लगभग आपको क्या मिलती है, सीधे छुट्टियाँ मिलती हैं। ऐसा कोई सा डिपार्टमेंट नहीं है जहाँ पर आपको दो महीने की डायरेक्ट छुट्टियाँ मिल रही हों, ठीक है। दो महीने का आपको, और उसका पेमेंट भी है, ठीक है। ऐसा नहीं कि छुट्टियाँ मिल रही हैं तो उसका पेमेंट नहीं है, आपको उस वहाँ पर पेमेंट ही मिलेगा दो दो महीने का, ठीक है। उसको बोलते हैं समर वेकेशन, ग्रीष्मकालीन अवकाश, और सात दिन का आपको मिलता है शीतकालीन अवकाश। तो ये छुट्टियाँ आपके एडिशनली मिल रही हैं। अगर गवर्नमेंट कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में काम होता है, कोई एग्जाम वगैरह होती है, तो उसके बदले आपको पीएल दी जाती है। मतलब छुट्टियाँ तो है ही आपकी, चाहे आप उसको वैसे लो, नहीं तो आप उसके बदले आप पीएल भी उनको पीएल में कन्वर्ट करा सकते हो, ठीक है, अगर आप वर्क कर रहे हो तो वहाँ पर। इसके अलावा अब मैं, ये तो हो गई नॉर्मल लीव्स, अब मैं कुछ अलग से लीव बताता हूँ जो आप फैसिलिटीज़ बोलते हो ना कि कौन कौन सी फैसिलिटीज़ मिलती हैं, ठीक है, हम और क्या कर सकते हैं इसमें इस जॉब में रह के। तो टीचिंग वाला तो ठीक है, देख लिया, रिसर्च वाला भी ठीक है, चलो हो गया वो भी। इसके अलावा और क्या, तो इसके अलावा और अब मैं बताता हूँ आपको, अगर किसी का सपना है कि वो फॉरेन जाना चाहता है, अगर किसी का सपना है कि वो फॉरेन यूनिवर्सिटी से कोई पोस्ट डॉक करना चाहता है, कोई हाई डिग्री हायर डिग्री करना चाहता है, ठीक है, अच्छी यूनिवर्सिटीज़ से, ठीक है, या आउट ऑफ इंडिया, तो वो किस तरीके से इस चीज़ को गेन कर सकता है, अचीव कर सकता है, तो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर। ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है, हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट या फिर सीईडी कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट, जो आपको हायर एजुकेशन के लिए प्रमोट करता है बहुत अच्छे से। कैसे प्रमोट करता है? अगर आप पोस्ट डॉक करना चाहते हो, जैसे आपकी पीएचडी है, पीएचडी नहीं है तो आप पीएचडी करोगे, उसके बाद पोस्ट डॉक करना चाहते हो, दो साल की पोस्ट डॉक होती है। अगर आप फॉरेन यूनिवर्सिटी से करना चाहते हो पोस्ट डॉक, तो सीधी सी बात है, आप क्या करोगे, अप्लाई करोगे, उसका पूरा खर्चा जो है ना वो आपको गवर्नमेंट देगी। वहाँ पर रहने का, खाने का पूरा जो खर्चा रहेगा, स्टे, वो आपका किसका रहेगा, उस यूनिवर्सिटी का रहेगा, ठीक है। यहाँ से आपको प्रॉपर लीव दी जाएगी, यही एक्स्ट्रा लीव में आती हैं, एडिशनल लीव में आती हैं, स्पेशल लीव में आती हैं, ठीक है। और इसके लिए आपको कोई ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़े, गवर्नमेंट इसके लिए आपको इस जो लीव्स हैं वो प्रॉपरली सैंक्शन कर देगी, आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ते, क्योंकि गवर्नमेंट खुद चाहती है कि हायर एजुकेशन प्रमोट हो, हायर एजुकेशन को प्रमोट करना चाहती है गवर्नमेंट खुद ही, ठीक है। तो आप वहाँ पर पोस्ट डॉक की डिग्री आप आराम से ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपका रिसर्च में बहुत अच्छे से इंटरेस्ट है रिसर्च में, तो कुछ फंडिंग एजेंसीज हैं जो आपको रिसर्च के लिए जो प्रोजेक्ट्स हैं वो आपको प्रोवाइड कराती हैं, जैसे डीएसटी है, यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, सीएसआईआर है। तो यहाँ से आप बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को ले सकते हैं। अब मैं बात करूँ नॉर्मल प्रोजेक्ट बीस पच्चीस लाख के तो आजकल नॉर्मल हो गए प्रोजेक्ट, ठीक है। नहीं तो प्रोजेक्ट जो सीआर में जाते हैं, मतलब करोड़ में जाते हैं प्रोजेक्ट, तो वो भी अगर आपका रिसर्च में इंटरेस्ट है, आपके पास बहुत अच्छे अच्छे थॉट्स हैं, आइडियाज़ हैं, ठीक है, आप रिसर्च को बहुत अच्छे लेवल पर ले जाना चाहते हो, तो अपने व्यूज़ को वहाँ पर रखो, ठीक है। और उसके बाद आपको वहाँ पर जो फंडिंग एजेंसी है वो आपको फंड करेंगी, आपको जो प्रोजेक्ट है वो आपको प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। और उसके साथ साथ आप आ, मतलब जो अपने कैंडिडेट है पीएचडी कर रहे हैं उनको आप रख सकते हो, आप प्रोजेक्ट असिस्टेंट भी रख सकते हो। तो इस तरीके से आपके यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप समझोगे इन चीज़ों को इस जॉब में आने के बाद, ठीक है।
ये हो गया। इसके अलावा मैं आपको बताऊं थोड़ा कुछ पावर्स की बात कर दो करता हूं मैं। पावर्स कैसे, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं ना कि इस जॉब में ठीक है, सुख शांति है, सब कुछ अच्छा है, हम पढ़ा लेते हैं, बहुत बढ़िया है, ठीक है, रिसर्च चल रही है अपनी, लेकिन पावर नहीं है। तो पावर इसमें वैसे तो कोई कोई पावर नहीं है, जब गवर्नमेंट ने इतनी सारी चीज़ें दे दी तो पावर के लिए दूसरे डिपार्टमेंट रखे हुए हैं। आपको इसमें कम टाइम के लिए जॉब करना पड़ रहा है, केवल सिक्स आवर्स के लिए। आपको यहाँ पर इतना ज़्यादा ऐसा कोई भेजामारी वाला कोई कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। सैलरी वाइज आप बहुत रिच हो, क्लियर, और आपको लीव भी काफ़ी अच्छी मिल रही है। आप हायर एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए और अच्छा काम कर सकते हो, वो वो आपके लिए फ़ायदेमंद है और जो गवर्नमेंट है उसके लिए भी अच्छा है, ठीक है। लेकिन पावर की बात करें तो पावर आपको वैसे नहीं मिलेगी यहाँ पर, लेकिन पावर आप चाहो तो उसको इस तरीके से देख सकते हो कि जब कोई इलेक्शन ड्यूटीज़ वगैरह आती हैं तो उसमें आपको एक अच्छी पोस्ट दी जाती है, उसमें आपको आपके पास मजिस्ट्रेट पावर होती है, आपको सेक्टर मजिस्ट्रेट या जोनल मजिस्ट्रेट बनाया जाता है, ठीक है। उसमें इलेक्शन के टाइम पर, चाहे वो इलेक्शन आपके असेंबली के हों, चाहे वो आपके लोकसभा इलेक्शन हो, चाहे आपके वो पंचायती राज वाले हों, या फिर आपके जो उपचुनाव वगैरह भी होते रहते हैं बाई इलेक्शंस, तो इनमें आपकी अगर ड्यूटी लगती है तो आपको सेक्टर मजिस्ट्रेट बनाया जाता है। एक असिस्टेंट एसोसिएट प्रोफेसर को या प्रोफेसर को यहाँ पर जो बनाते हैं वो तीन आप यहाँ पर पोस्ट दी जाती है, या तो एफएसटी में देते हैं या एसएसटी में देते हैं, फ्लाइंग स्क्वाड टीम या स्टैटिक स्क्वाड टीम, या फिर उनको दी, दे, मिलता है सेक्टर मजिस्ट्रेट। तो ये भी काफ़ी अच्छी है, मतलब ड्यूटीज़ में आप फील कर सकते हो कि हाँ उनको किस तरह की पावर यहाँ पर मिल जा रही है। मजिस्ट्रेट पावर आपको दी जाती है, उसमें उसके साथ आपको एक गाड़ी, एक ड्राइवर, एक पुलिस वाले, ठीक है, ये आपको दिए जाते हैं, तो एक अच्छा फील कर सकते हो यहाँ पर आप। तो कई को लगता है ना पावर नहीं तो पावर इस तरीके से देख सकते हो, थोड़ा टच कर सकते हो, ऐसा नहीं कि वो पावर आपके पास हमेशा रहेंगी, लेकिन हाँ इलेक्शन के टाइम पर आप आपको बल्कि जिम्मेदारी भी दी जाती है, ठीक है, जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं इसमें, तो जो आप समझ पाओगे कि एक पीसीएस जॉब में कितने ज़्यादा एक लोड रहता है, ठीक है, कितनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है वहाँ पर पीसीएस जॉब में। यहाँ पर आप देखो इस जॉब को कंपेयर करो तो यहाँ पर एक बहुत सुख शांति वाली जॉब है ये, इसमें एकदम आप पीसफुली अपने जो काम है उनको कर सकते हो, इसमें आप अपनी प्रोफेशनल पर्सनल लाइफ दोनों को एंजॉय कर सकते हो बहुत अच्छे से, क्योंकि इसमें आपको बहुत बढ़िया टाइम मिलेगा। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा वर्क है, लिमिटेड वर्क है, वो करना है आपको, क्लियर। तो ये मैंने आपको बताया। तो फैसिलिटीज़ के बारे में मैंने आपको बताया। एक मैं गवर्नमेंट क्वार्टर्स पर बात करता हूँ, तो गवर्नमेंट क्वार्टर की अगर मैं बात करूँ जो आपको मिलती हैं, वो जनरली गवर्नमेंट कॉलेजेस में इतनी फैसिलिटीज़ नहीं होती कि वो गवर्नमेंट क्वार्टर वहाँ पर आपको ईजिली मिल जाएँ। बाकी यूनिवर्सिटीज़ में अगर आप Assistant Professor बनते हो तो यूनिवर्सिटीज़ में तो आपको गवर्नमेंट क्वार्टर बहुत ईजिली मतलब आपको अवेलेबल हो जाएंगे, लेकिन गवर्नमेंट कॉलेजेस में आपको ईजिली यहाँ पर अवेलेबल नहीं हो पाएंगे। बहुत कम गवर्नमेंट कॉलेज हैं जहाँ पर आपको मिलेंगे, बाकी ऐसा होता नहीं है कि गवर्नमेंट कॉलेज में सरकारी क्वार्टर मिले। तो आप ये एक्सपेक्ट करके तो मत आना, क्योंकि अपने दिमाग में रहता है कि हम गवर्नमेंट जॉब लगेंगे तो रहने की सुविधा, क्योंकि हम एक गजेटेड ऑफिसर हैं, हम एक गजेटेड ऑफिसर हैं तो और सीधी सी बात है, हमें रहने की सुविधा तो मिलेगी मिलेगी, गवर्नमेंट क्वार्टर्स मिलेगी, तो वो यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेजेस में इतनी ईजिली अवेलेबल नहीं हो पाता है। मैं ऐसे नहीं कह रहा कि नहीं होती हैं, लेकिन इतनी ईजिली अवेलेबल नहीं होता है कि गवर्नमेंट कॉलेजेस में इतनी फैसिलिटीज़ आपको देखने को नहीं मिलेंगी जितना आप एक्सपेक्ट करके आते हो। क्लियर? तो अब इसको आप नेगेटिव वे में तो लेना मत, क्योंकि इसके अलावा बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट भी हैं जिनको आप देखो, ठीक है। तो स्कूल एजुकेशन से या अदर डिपार्टमेंट से या अदर जो जॉब्स हैं उनसे ये जॉब कितनी अच्छी है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब शायद आपको लगे कि हाँ जॉब तो यही मिल आपको लेनी है, ठीक है, जॉब तो आपको यही पकड़नी है, तो इसके लिए आप मेहनत करो, क्योंकि आप मेहनत करोगे तो सीधी सी बात है जॉब को पकड़ पाओगे। क्योंकि आपका जो ड्रीम है, अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट में आना चाहते हो तो मैं कहता हूँ कि आप इस डिपार्टमेंट में आओ, क्योंकि इस डिपार्टमेंट में आपके पास सब कुछ है, ईच एंड एवरीथिंग, ठीक है। सबसे अच्छा है कि यहाँ पर मेंटल पीस बहुत बढ़िया है, आपके पास दिमाग का इतना प्रेशर नहीं है, आपको सुख शांति से आप अपनी जॉब को करोगे, आपकी लाइफ बहुत अच्छे से निकलेगी, आप अपनी पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ दोनों को बहुत अच्छे से स्पेंड कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर भी आपको कोई लगता है कि कोई किसी पॉइंट पर पर्टिकुलर मुझे और पूछना है और बात करनी है, तो आप इस यूट्यूब चैनल के जो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं वहाँ पर हो सके तो मैं क्लियर कर दूंगा, नहीं तो मुझे लगेगा कि इसको वीडियो के माध्यम से समझाना चाहिए तो उस पर एक प्रॉपर वीडियो और आ जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much guys.